राजधानी dehradun के अंदर मौसम विभाग की तरफ से ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। uttarakhand के लिए तीन दिन का बारिश का अलर्ट है। इसी के साथ आपको बता दें कि भारी बारिश, ओलावृष्टि और तेज हवाओं का अलर्ट भी मौसम विभाग ने जारी किया है। राज्य के मौसम को लेकर श्रद्धालुओं से सतर्क रहने की अपील भी इस दौरान की गई है। हिमालयी क्षेत्रों में बर्फबारी की आशंका जताई गई है। इसी के साथ आपको बता दें कि एक बार फिर से uttarakhand के लिहाज से मौसम विभाग की तरफ से मौसम में परिवर्तन होने को लेकर यहाँ पर ये चेतावनी दी गई है, अलर्ट जारी किया गया है। फिलहाल ऑरेंज अलर्ट है। ऊपरी क्षेत्रों में बर्फबारी और बारिश की आशंकाएं हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि मैदानी क्षेत्रों के लिए भी फिलहाल यह अलर्ट जारी किया गया है। साफ तौर पर पहाड़ी क्षेत्रों का रुख करने वाले श्रद्धालुओं को भी सतर्क रहने की सलाह यहाँ पर दी गई है। हो सके तो जो वेदर अपडेट है उसको लेकर ही पहाड़ी क्षेत्रों का रुख करें, ये भी मौसम विभाग की तरफ से कहा गया है। तो राज्य का मौसम एक बार फिर से परिवर्तित होने की आशंका यहाँ पर जताई गई है। साफ तौर पर chardham यात्रा के दौरान इस समय ऊपरी क्षेत्रों में बर्फबारी हो सकती है, ये कहा गया है। साथ ही पूरे क्षेत्र के लिए इस समय बारिश की आशंका जताई गई है। ऑरेंज अलर्ट है बारिश को लेकर, बर्फबारी को लेकर, और साफ तौर पर पहाड़ी रास्तों का रुख करने वाले श्रद्धालुओं को सतर्क रहने की सलाह यहाँ पर दी गई है।
uttarakhand के लिए मौसम की बात करें, आज 22 मई है और देखिए रहे हैं कि एक दो दिन से धूप अच्छी खिल रही है और तापमान भी जो सामान्य से अधिकतम तापमान जो है दो से तीन डिग्री तक कहीं कहीं पर ऊपर है। बाकी जगह में वो सामान्य के आसपास ही हैं, तो बहुत ज़्यादा भी कुछ ऐसा नहीं है, लेकिन हाँ थोड़ी बहुत इस समय जो है जो सामान्य के आसपास तापमान है या जो गर्मी इस समय देखने को होनी चाहिए तो वो दिख रही है। लेकिन कल से आप देखेंगे तो जो मौसम है वो बदलाव होने वाला। कल शाम रात से जो रेन थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी जो है वो प्रदेश में देखने को मिलेगी तेईस तारीख से, और ये जो एक्टिविटी है करीब करीब जो आप कह सकते हैं छब्बीस तारीख तक वो रहने वाली है।
तो राज्य में मौसम को लेकर अपडेट यहाँ पर मौसम विभाग के निदेशक की तरफ से दिया गया है। उन्होंने कहा कि इस समय बर्फबारी की आशंका जहाँ पर ऊपरी क्षेत्रों के लिए है, हिमालयी क्षेत्रों के लिए है, तो वहीं इस समय आपको बता दें कि बारिश की आशंका भी राज्य के लिए बनी हुई है। मैदानी क्षेत्रों में भी बारिश रहेगी, पहाड़ी क्षेत्रों के लिए भी ऑरेंज अलर्ट है। इसी के साथ साफ तौर पर कहा गया है कि पहाड़ी रास्ते जोखिम से भरे रह सकते हैं इस बर्फबारी और बारिश के दौरान, तो कहीं ना कहीं सतर्क रहने की सलाह यहाँ पर आम लोगों को, श्रद्धालुओं को दी गई है और साफ तौर पर प्रशासन की सतर्कता को लेकर भी यहाँ पर तमाम बातें कही गई है। तो uttarakhand के अंदर आपको बता दें कि एक बार फिर से मौसम में परिवर्तन होने को लेकर यहाँ पर चेतावनी मौसम विभाग की तरफ से दी गई है। ज्यादा जानकारी के साथ संवाददाता उपेंद्र राणा मेरे साथ जुड़ गए हैं। उपेंद्र, फिलहाल किस तरीके से एक बार फिर से राज्य में मौसम का रुख बदल रहा है और साफ तौर पर जो बर्फबारी ओलावृष्टि की आशंका है वो पहाड़ी क्षेत्रों के लिए जताई गई है। chardham यात्रा को लेकर इस समय क्या कुछ सावधानी बरतने के निर्देश भी दिए गए हैं?
देखिए विशाखा, जिस प्रकार से मौसम विभाग ने जो पूर्वानुमान राज्य के लिए जारी किया है, खासतौर पर जो पाँच जिले हैं, uttarkashi, chamoli, rudraprayag, pithoragarh और बागेश्वर, इन पाँच जिलों में ज़्यादातर बारिश होने की संभावनाएँ जो है वो जताई गई है। और इसमें जो है मौसम विभाग का ये मानना है कि तेईस मई को जिस प्रकार से जो है मौसम में बदलाव जो है वो देखने को मिलेगा और 24, 25 और 26 इन तीन दिनों तक जो है काफ़ी बारिश जो है पहाड़ी राज्यों में देखने को मिलेगा। ओलावृष्टि के साथ साथ बर्फबारी जो है वो देखने को मिलेगी, साथ ही तेज हवाएं भी देखने को मिल सकती है। इसको लेकर जो है मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जो है वो राज्य में किया है। छब्बीस मई तक जो है प्रदेश के कई हिस्सों में जो है हल्की से मध्यम बारिश जो है वो देखने को मिल सकती है।
जी। हम्म।
खासतौर पर जो chardham आने वाले जो श्रद्धालु हैं उनको सतर्कता बरतने के जो है वो साफ निर्देश जो है आ, मौसम विभाग की ओर से दिए गए हैं कि जो chardham यात्रा के लिए जो श्रद्धालु निकले हुए हैं वो खास तौर पर तेईस मई से छब्बीस मई तक जो है वो सतर्कता जो है वो बरतें, क्योंकि जिस प्रकार से तेज हवाएं, ओलावृष्टि और बर्फबारी की आशंका जिस प्रकार से जो जताई गई है उसमें जो है काफी दिक्कतों का सामना जो है यात्रियों को करना पड़ सकता है।
जी। जी। हम्म।
तो इसको लेकर साफ चेतावनी जो है मौसम विभाग से ने जारी की है।
हम्म। हम्म।
साथ ही वहीं जो आपदा प्रबंधन कंट्रोल रूम है आ, उनको भी अलर्ट पर रहने के जो है वो दिशा निर्देश दिए गए हैं कि वह भी पूरी तरीके से अलर्ट रहें, क्योंकि 24 और 25 मई ये दो दिन ऐसे हैं जहां पर आ, पर, राज्य में कई जगहों पर जो है तेज हवाएं, ओलावृष्टि और बर्फबारी के साथ बारिश जो है वो देखने को मिलेगी।
जी। जी। हम्म।
यानी खासतौर पर यह है कि जो तेज हवाएं होने की जो आशंका ज्यादातर मौसम विभाग ने जताई है कि उस समय जो है काफी रफ्तार में जो है तेज हवाएं जो है देखने को मिल सकती है।
हम्म। हम्म।
ऐसे में सभी को अलर्ट पर रहने के जो है वो दिशा निर्देश दिए हैं कि जब काफी जरूरी हो तभी घर से जो है वो बाहर निकलें, अगर ज्यादा जरूरी नहीं है तो घर में ही रहें, क्योंकि तेज हवाएं होने की आशंका जो है वो ज्यादातर जताई जा रही है।
जी। हम्म। हम्म।
तो साफ तौर पे देखा जा सकता है कि प्रदेश में मौसम विभाग ने जो है वो येलो अलर्ट जो है वो जारी किया है।
हम्म। बिल्कुल, और देखिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है उपेंद्र, और साफ तौर पर कहीं ना कहीं पहाड़ी क्षेत्रों का रुख करने वाले जो श्रद्धालु हैं उसको लेकर भी मौसम विभाग के जो निर्देशक हैं वो कहते हुए नजर आए हैं, क्योंकि जिस तरीके से बारिश और ओलावृष्टि के कारण पहाड़ी क्षेत्रों में पहाड़ी रास्तों पर फिसलन बढ़ती है, तमाम दुर्घटनाओं में वृद्धि होती है, कहीं ना कहीं उन तमाम चीजों से बचने के लिए, क्योंकि इस समय हम देख रहे हैं तमाम जो रास्ते हैं chardham यात्रा को लेकर उसमें भारी संख्या में श्रद्धालु अपने वाहनों से भी पहुंच रहे हैं, तो कहीं ना कहीं एहतियात बरतने की बहुत ज्यादा जरूरत है, क्योंकि संवेदनशील स्थिति ऐसे में हो जाती है।
देखिए विशाखा, बिल्कुल, क्योंकि यात्रियों को यह समझना होगा कि uttarakhand की जो भौगोलिक परिस्थिति है आ, वो अन्य राज्यों के मुकाबले काफ़ी अलग है और यहाँ पर जिस प्रकार से जो chardham यात्रा जिस प्रकार से जो चल रही है, ऐसे में यात्रियों को ये समझना होगा कि जब बारिश, बर्फबारी और ओलावृष्टि के साथ अगर तेज़ हवाएं अगर चलेगी तो क्योंकि पहाड़ी रास्ते हैं, पहाड़ी राज्य है और यहाँ पर अगर तेज़ हवाएं अगर चलती है तो पेड़ गिरने के ज़्यादातर संभावनाएँ जो है वो ज़्यादा बन जाते हैं, क्योंकि पहाड़ी दरकने की ज़्यादातर संभावनाएं हो जाती हैं। सड़कों पर जाम की स्थिति, साथ ही भूस्खलन की स्थिति जो है वो ज़्यादातर बनी हुई रहती है। तो ऐसे में यात्रियों को समझना होगा कि जिस प्रकार से जो मौसम विभाग ने जो दिशा निर्देश जारी किए हैं कि तेईस मई से 26 मई के बीच जो है मौसम खराब होने की आशंका जो है वो जताई जा रही है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं अपनी यात्रा को जो है वो रोक सकते हैं और या सुरक्षित स्थानों पर जो है 26 मई तक जो है वो रह सकते हैं, या ये कह सकते हैं कि जहां पर जो डेंजरस जोन नहीं है वहां पर जो है वो अपनी यात्रा कर सकते हैं। तो यानी कि साफ तौर पर यह कह सकते हैं कि यात्री जो है पूरी पूरी तैयारी के साथ जो है वो uttarakhand आए, वेदर कास्ट देखकर जो है वो uttarakhand में जो है यात्रा करें। हालांकि मौसम विभाग का ये मानना है कि अट्ठाईस मई के 26 मई के बाद जो है जैसे मौसम खराब होगा उसके बाद जो है मौसम साफ होने की आशंका जताई गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और वहीं अगर kedarnath की बात की जाए तो वहां पर पहले ही 25 मई तक जो है रजिस्ट्रेशन पर रोक लगाई गई है।
हम्म। हम्म। तो या, यहाँ पर यदि मौसम परिवर्तित होता है आगामी दो, जी जी उपेंद्र बिल्कुल, देखिए दो से तीन दिनों तक यदि मौसम परिवर्तित रहता है तो क्या एक बार फिर से यात्रा पर इसका प्रभाव देखने को पड़ेगा?
अन्य तीन धामों पर अभी फिलहाल रजिस्ट्रेशन चल रहा है। अगर स्थिति अगर
पंजीकरण पर chardham यात्रा में हम kedarnath यात्रा में पहले से देख रहे हैं रोक है, तो क्या उस रोक को बढ़ाया जा सकता है मौसम की अपडेट को लेते हुए?
आ, बिल्कुल विशाखा, क्योंकि माना जा रहा है कि जिस प्रकार से जो मौसम विभाग ने जो अलर्ट जिस प्रकार से जारी किया है 26 मई तक, तो ऐसे में हो सकता है कि 26 मई तक जो है चारों धामों के रजिस्ट्रेशन जो है वो रोका जा सकता है।
हम्म। जी।
लेकिन अगर चारों धामों के ना रोककर दो धामों के अगर जो है वो उनको रोकना ही पड़ेगा, क्योंकि जिस प्रकार से kedarnath में ट्रैकिंग के रूट ज़्यादा है, यमुनोत्री धाम में ट्रैकिंग का रूट ज़्यादा है, तो वहाँ पर पैदल जो है यात्रियों को जाना पड़ता है धामों की ओर, तो वहाँ पर दिक्कत जो है यात्रियों को हो सकता है।
हम्म। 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 जी।
ज़्यादा बर्फबारी अगर होती है, बारिश अगर होती है तो फिसलने का डर वहां पर रहता है।
हम्म।
साथ ही ज़्यादा बर्फबारी होने पर ग्लेशियर पिघलने के ज़्यादा डर खतरा जो है वहां पर बना हुआ रहता है, तो ऐसे में वहां पर यात्रियों को दिक्कत हो सकती है।
जी। हम्म।
लेकिन जिस प्रकार का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है, खासतौर पर जो पांच जिले हैं uttarkashi, chamoli, rudraprayag, pithoragarh, Bageshwar, इन पांच जिलों में जिस प्रकार का अलर्ट जारी किया गया है, ऐसे में आ, कहीं ना कहीं सब यात्रियों को भी समझना होगा, प्रशासन को समझना होगा और सरकार को भी समझना होगा कि आ, आ, यात्रा को जो है फिलहाल जो है इसका रजिस्ट्रेशन पर जो है वो रोक लगाई जाए।
हम्म। हम्म। जी।
अब हालांकि ये सरकार को फैसला लेना है कि अन्य जो तीन धाम है उस पर कहाँ कब तक जो है रजिस्ट्रेशन पर रोक लगती है या यथावत जो है यात्रा चलती रहती है, इस पर जो है कहीं ना कहीं सरकार को सोचना होगा।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन फिलहाल 25 मई तक kedarnath धाम की यात्रा पर रोक लगाई गई है, रजिस्ट्रेशन पर रोक लगाई गई है, लेकिन जो तीन धाम है वहां पर यथावत अभी यात्रा चल रही है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन मौसम विभाग के अलर्ट के बाद जो है सरकार इस पर जो है वो फैसला ले सकती है।
चलिए देखना होगा इस अलर्ट के बाद क्या कुछ तब्दीली की जाती है। फिलहाल तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।